स्वागत है मित्रों आपका electrician theory की क्लास में, जिसमें हम आज बात करेंगे विभिन्न मानक एवं ट्रेड औजार। विभिन्न मानक एवं ट्रेड औजार एक ऐसा टॉपिक है जिसमें विभिन्न मानक इकाइयों के बारे में और टूल्स के बारे में बताया जाता है। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि हमने class 1, 2 और 3 में व्यावसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य के बारे में बताया है, जो कि हमने अच्छे प्रकार से थ्योरेटिकल के साथ क्लास 3 में महत्वपूर्ण क्वेश्चंस भी बताए हैं, जिसमें 25 क्वेश्चंस हैं। उस वीडियो को आप जरूर देखिए ताकि आपको पता चले कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं electrician के एग्जाम में। और इसी के साथ जो आपका थ्योरेटिकल है उसको भी आप देखिए क्लास फर्स्ट और सेकंड। ठीक है दोस्तों, क्लासें करवाने, थ्योरेटिकल करवाने के बाद हम एक क्लास जो आपके क्वेश्चन बनते हैं क्लास से, थ्योरेटिकल से, वही क्वेश्चन हम करवाते हैं ऑब्जेक्टिव। ठीक है, तो इसी के साथ मैं आपको एक और जानकारी यह देना चाहता हूं कि अगर आपको engeeniaring drawing के जो भी डायग्राम बनते हैं, किस किस प्रकार से बनते हैं, वह क्लासें हमने पिछले साल भी अपलोड की हैं, जिनको आपको प्लेलिस्टों में जाकर यूट्यूब चैनल पर आप प्लेलिस्ट पर क्लिक करना, प्लेलिस्टों में जाने के बाद आपको जो टॉपिक वाइज यानी कि engeeniaring drawing की ft year की, 2nd year की, सभी के अलग-अलग ग्रुप बने हुए हैं, उनमें जाकर देखना आप, आपको वहाँ पर सभी क्लासें मिल जाएंगी। ठीक है दोस्तों, और हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पिछली क्लासों में, यानी कि एक साल हो गया हमारा चैनल को चलाते हुए, तो वहाँ पर आप पिछले वीडियो भी आप देखिए, आपको बहुत फायदा होगा। ठीक है दोस्तों, इस टॉपिक पर बात करेंगे अपन विभिन्न मा-, सॉरी, विभिन्न मानक एवं ट्रेड औजार मान। देखिए परिचय करवाता हूँ, विभिन्न मानक ट्रेड औजार क्या होता है क्या नहीं होता इसके बारे में। तो दोस्तों आपसे मैं बस एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय दीजिएगा, अगर कोई भी आपकी समस्या है तो लिखिएगा। ठीक है, तो आते हैं अपन टॉपिक पर। टॉपिक है अपना, देखिए मानक क्या है क्या नहीं है। देखिए
परिचय देखिए दोस्तों, electrician ट्रेड के अनुसार विभिन्न प्रकार के वैद्युतिक उपकरणों, मशीनों का अध्ययन किया जाता है। देखिए जैसे कि आपकी कोई ट्रेड फिटर हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो या electrician है जैसे आपकी, तो इसी के अनुसार विभिन्न प्रकार के वैद्युतिक उपकरणों जैसे कि मशीनों में अध्ययन किया जाता है। जै-, जैसे कि आपने electrician में है तो मोटर्स हैं, वैद्युतिक उपकरण हैं, उनमें कौन-कौन से आपको काम में लेने के लिए जो टूल्स चाहिए उन उनका सभी के अनुसार अलग-अलग प्रकार से उपकरण लिए जाते हैं। इन वैद्युतिक उपकरणों मशीनों का एक निश्चित मानक होता है, इकाई होती है, स्टैंडर्ड होता है, जो कि भारतीय मानक ब्यूरो यानी कि बी आई एस द्वारा मानकीकृत किए जाते हैं। ठीक है, देखिए इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के अंतर्गत औजार जो होते हैं ना, उनके बारे में बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के अंतर्गत तकनीशियन औजार, तो इसकी जो परिभाषा है वह है कि वह भौतिक यंत्र, वह भौतिक यंत्र जिसकी सहायता से किसी भी प्र-, प्रक्रम को संपन्न किया जाता है औजार कहलाते हैं। ठीक है, तो ये इस औजार की परिभाषा थी, भौतिक यंत्र जिसकी सहायता से किसी भी प्रक्रम को संपन्न किया जाता है उसे क्या कहते हैं, औजार कहते हैं। देखिए दोस्तों औजार के बारे में उसके बाद बताते हैं आपको मानक। मानक क्या है कि किसी पद या राशि की परिभाषा, किसी राशि का मात्रक, किसी मात्रक का इकाई मान, किसी उत्पादन का आकार प्रकार एवं कार्य विवरण आदि का निर्धारित रूप मानक कहलाता है। ठीक है, इसी के साथ उदाहरण के तौर पे मैं बता देता हूँ कि कौन-कौन सी इकाइयाँ कैसे होती हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में मानक मात्रक जो है यह मूल राशियाँ सात है। मूल राशियाँ कितनी है? सात है। ये सात मूल राशियाँ हैं जिनके बारे में देखिए, लंबाई का जो मात्रक है वह मीटर होता है, एम से इसको दर्शाया जाता है, प्रकर-, प्रतीक चिन्ह होता है। द्रव्यमान को किलोग्राम में, समय को सेकंड में, पदार्थ की मात्रा को मोल में, विद्युत धारा को एम्पियर में, तापमान को केल्विन में और ज्योति तीव्रता को कैंडिला में दर्शाया जाता है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए संपूरक जो राशियां होती है वह जो अपन ने पहले पढ़ी वह मूल राशियां थी। अब आते हैं संपूरक राशियों पर। देखिए दोस्तों संपूरक राशियां दो प्रकार की हैं, दो हैं, एक तो प्लेन कोण, एक है ठोस कोण। प्लेन कोण की रेडियन है जिसको आर ए डी से दर्शाया जाता है और ठोस कोण का है स्टेरेडियन जिसको एस आर से दर्शाया जाता है। इसके बाद में आती है आपकी व्युत्पन्न राशियां जो बहुत सारी हैं। ठीक है, जो मेन मेन है वह मैं आपको यहाँ पर दर्शाता हूँ। बल का है न्यूटन, क्षेत्रफल का है वर्ग मीटर जिसको एम स्क्वायर से दर्शाया जाता है, शक्ति का है वाट, प्रतिरोध का है ओम, दाब का है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, आवृत्ति का है हर्ट्ज, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का है टेस्ला, ठीक है, टेस्ला। और धारिता का है फेराडे, कोणीय वेग का है रेडियन प्रति सेकंड, प्रेरकत्व का है हेनरी, घनत्व का है किग्रा प्रति घन मीटर, वेग का है मीटर प्रति सेकंड और विभवांतर का है वोल्ट, ठीक है, और विद्युत आवेश का है दोस्तों कूलाम, ठीक है। तो इस प्रकार से जो मेन मेन राशियाँ थी वो मैंने आपको दर्शाई हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, मानकीकरण क्या होता है। देखिए मानकीकरण को मैंने परिभाषित किया है अच्छी प्रकार से। देखिए भारतवर्ष, भारतवर्ष यानी कि एस आई, जिसकी फुल फॉर्म है स्टैंडर्ड इंटरनेशनल, स्टैंडर्डाइजेशन जो है मानकीकरण के आधार पर वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर में I S I, I S I का जो फुल फॉर्म है इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट ने मानकों के निर्धारण का कार्य प्रारंभ किया था। उक्त संस्थान का यह कार्य मानकीकरण कहलाता है। इस प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य है उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करना। इस प्रक्रिया का जो इसको बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है, उपभोक्ताओं यानी कि जो कंज्यूमर होते हैं, जिनके घरों में विद्युत आती है या जो ग्राहक बनते हैं, उनके हितों की रक्षा करने का, उनके हितों की रक्षा करने के लिए मानकीकरण का निर्माण किया गया है। देखिए आईएसओ यानी कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वस्तुओं के मानकीकरण के लिए बनाया गया है। आगे देखिए दोस्तों B I S I S I के लाभ। देखिए बी आई एस और आई एस की मैंने फुल फॉर्म बता दी है, क्या होता है क्या नहीं, ये मैंने आपको दर्शाया है। इसके द्वारा जो है ना मानक उत्पादन का चयन करने में सहायता मिलती है। इसके द्वारा धोखाधड़ी से बचा जा सकता है। इसके द्वारा जीवन तथा संपत्ति के प्रति संकट है तो सुरक्षा का आश्वासन प्राप्त होता है। उपमान गुणवत्ता होने पर आईएसआई चिन्हित उत्पादों को निःशुल्क प्रतिस्थापन प्राप्त होता है, ठीक है। आगे देखिए एसआई प्रणाली, इसे नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी यूके तथा national bureau of standard USA द्वारा मिलकर बनाई गई है। इसको किस किसने बनाया है, तो इसको इन इन्होंने बनाया जो मैंने आपको बताया है। देखिए औजारों की विशिष्टताएं क्या है, औजारों का कार्य क्या है, औजार कैसे होते हैं, तो आते हैं औजारों पर। देखिए औजार बहुत सारे हैं, बारी बारी से अपन एक एक करके सभी के बारे में पढ़ेंगे। देखिए प्लायर मूलतः दो टांगों का जोड़ा है, जिसका दृश्य आपको नजर आ रहा होगा।
प्लायर के बारे में। तो प्लायर मुख्यतः दो टांगों का जोड़ा होता है जो कि पिवेट से जुड़ा होता है। पिवेट से, जैसे कि ये प्लायर है तो यहाँ पर जो होता है ना, इसको बोलते हैं पिवेट, ठीक है। पिवेट, इसका उपयोग छोटे भागों तथा अवयवों को पकड़ने, जकड़ने, खींचने व घुमाने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग कम व्यास वाले तारों को मोड़ने व काटने के लिए भी किया जाता है। हल्के धातु चादर के भागों को आकृति देने तथा मोड़ने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। ये प्लायर के उपयोग थे। प्लायर उच्च गुणवत्ता युक्त स्टील के बनाए जाते हैं। इसके धातु से बने भागों को तेल में डूबे कपड़े से पोंछना चाहिए, यानी कि जब भी इसको साफ करने की जरूरत पड़ती है तो तेल से इसको साफ किया जाता है कपड़े से पोंछकर, ठीक है। इसके पिवेट एवं जोड़ पर तेल द्वारा ऑयलिंग करते रहना चाहिए। जो पिवेट होता है ना, उसमें टाइम टू टाइम, समय टू समय उसमें ऑयल देते रहना चाहिए ताकि वो जाम नहीं हो जाए। प्लायर के जो प्रकार हैं, प्लायर के बहुत सारे प्रकार हैं। देखिए दोस्तों, पहला ही प्रकार है कि विकर्ण कटर प्लायर। विकर्ण कटर प्लायर कैसा होता है, आपको यहाँ पर चित्र नजर आ रहा होगा। तारों एवं केबलों को काटते हैं इसके द्वारा। इंसुलेशन हटाने और क्वार्टर पिन को विभाजित करने में भी इसका काम लिया जाता है। देखिए, यही इनकी जो साइज होती है वह 100, 125, 140, 160, 180 एवं 200 एम एम की होती है। एंड कटिंग प्लायर कम व्यास युक्त तार पिन की पिन के लिए लियों को काटने, सॉरी पिन खीलियों, जो खील होती है ना, उनको काटने एवं कीलों को लकड़ी से निकालने में इसका उपयोग किया जाता है। लंबाई जो होती है 130, 160, 180, 200, 210, 240 एम एम मिलीमीटर होती है, ठीक है। आगे आते हैं अपन, अगला जो है फ्लैट नोच प्लायर। प्रयोग तारों को व धातु के छोटे छोटे टुकड़े बनाने तथा उन्हें आकृति प्रदान करने के लिए इनका उपयोग किया जाता है। धातु की केबलों से आवरण हटाने एवं छोटे छोटे भाग पकड़ने जकड़ने के लिए भी इनका उपयोग किया जाता है फ्लैट नोच प्लायर का। देखिए लंबाई में क्या क्या होते हैं, एक सौ, सॉरी, सौ, एक सौ बीस, एक सौ चालीस, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी तथा दो सौ एम एम में इनको बनाया जाता है। राउंड नोज प्लायर, देखिए जबड़ों की आकृतियों को शंखाकार होती है, सॉरी ये ये जो राउंड नोज प्लायर होते हैं इनकी जो आकृति होती है वह शंखाकार होती है, जिसके जिससे विभिन्न परिमाप के वक्र तथा वृत्त बनाए जा सकते हैं। लंबाई होती है 120, 140, 160, 180, 200 एम एम की होती है।
आगे आता है आपका लॉन्ग लॉन्ग नोज प्लायर। छोटे भागों को सीमित परिक्षेत्र में पकड़ने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। लंबाई 160, 180, 200 तथा 220 mm होती है। आगे आता है आपका आखिरी जो सबसे महत्वपूर्ण है, वह है कॉम्बिनेशन प्लायर। कॉम्बिनेशन प्लायर अक्सर सभी के घरों में मिलता है। जकड़ने, पकड़ने एवं ऐंठने, कम व्यास वाले तारों को, केबलों को काटने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसमें संयुक्त कटर की सुविधा भी होती है जो वायर्स को काटने में, बेलनाकार वस्तु को जकड़ने यानी कि पाइप ग्रिप प्लायर भी इसमें लगा होता है। ठीक है, तो इसका दो तीन कार्य होता है। लंबाई 140, 160, 190, 210 एवं 250 मिमी के ये बनाए जाते हैं। देखिए प्लायर में कुछ सावधानियां रखनी पड़ती हैं, जो है इंसुलेशन बनाए रखने, बनाए रखिए, जो इसका इंसुलेशन लगा होता है हैंडल पर वह बनाए रखे ताकि इसको जो चालू लाइन होती है, सजीव लाइन होती है, उसमें इसका उपयोग कर सके। हथौड़े की बात इसका उपयोग न करें, कहीं किसी भी चीज़ को ठोकने के लिए इसका उपयोग न करें। स्टील तार को इससे न काटें, गर्म वस्तुएं न पकड़ें ताकि इंसुलेशन, अगर गर्म वस्तुएं पकड़ेंगे तो इंसुलेशन जल सकता है, इंसुलेशन खराब हो सकता है। पेट में समय समय पर मोबिल ऑयल डालें। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों हैमर, जो कि हथौड़ा होता है, लोहे से बना होता है। प्रयोग कीले ठोकने, रोल प्लग व गिट्टी लगाने, छेनी की सहायता से दीवार में छिद्र यानी कि छेद करने आदि में हैमर का उपयोग किया जाता है। मुख्य भाग जो है इसके वह face, pin, eye hole, neck व हैंडल आदि इसके मुख्य भाग है। सामान्य कार्य के लिए 400 ग्राम भार वाले हैमर का उपयोग किया जाता है। हैमर के प्रकार क्या क्या है? Ball pin hammer, roll plug लगाने व रिवेटिंग में उपयोग होने वाले ये बॉल पिन हैमर है। स्ट्रेट पिन हैमर जो 125 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम में बनाए जाते हैं। बढ़ईगिरी में उपयोग जो कारपेंटर होते हैं उन वह इस वाले स्ट्रेट पिन हैमर को उपयोग में लेते हैं। मेलेट क्या होता है? लकड़ी के द्वारा बना होता है, पूरा लकड़ी का बना होता है। शीशम, इमली, सागौन अन्य कठोर लकड़ियों का प्रयोग इसको बनाने में किया जाता है। देखिए फेस जो सावधानियां रखनी है हैमर के बारे में वह क्या क्या है। फेस चिकना नहीं होना चाहिए वरना वो फिसल सकता है, चोट पहुंचा सक-, पहुंचा सकता है। हैंडल कसा हुआ होना चाहिए, एक तो अपन मार रहे हैं और वह लोहे वाला पार्ट लकड़ी से अलग हो जाए तो दुर्घटना हो सकती है। हैमर का चेंज जॉब के अनुसार करना चाहिए, जैसा जॉब है उसी अनुसार हैमर का उपयोग करना चाहिए।
अब आते हैं दोस्तों छेनी, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है चिजल। अनावश्यक धातु को काटने के लिए छेनी का प्रयोग किया जाता है। बैटन व केसिंग कैपिंग में जोड़ लगाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। देखिए प्रकार जो है, फर्मर छेनी उच्च कार्बन स्टील या क्रोम वेनेडियम से बनी होती है। यह लकड़ी की कटिंग के लिए उपयोग होता है। लंबाई इसकी जो होती है पंद्रह सेंटीमीटर तक होती है। ठंडी छेनी, ठंडी छेनी कैसी होती है? इसका प्रयोग मशीनरी कार्यों में होता है। इसकी लंबाई 18 सेमी होती है। देखिए इसके धार कुंद हो जाने पर इसे ऑयल स्टोन या वाटर स्टोन पर घिसकर धार तेज कर लेना चाहिए। अंतिम में है आपका आज का जो टॉपिक रहेगा वह रहेगा हेक्सा। हेक्सा जो है धातु को काटने वाला औजार है। मुख्य भाग इसके होते हैं एडजस्टेबल फ्रेम, हैंडल, उच्च कार्बन इस्पात, ब्लेड, एडजस्टेबल ब्लेड होल्डर होता है। इसकी ब्लेड की लंबाई 30 सेमी होती है। देखिए सावधानियां जो है, ब्लेड के दांते आगे की ओर होनी चाहिए हमेशा। मोटे जॉब को काटते समय शीतल अथवा जल का प्रयोग करना चाहिए। शीतलक यानी कि ठंडक जो होता है कूलेंट, उसका उपयोग करें या जल का प्रयोग करें ताकि ब्लेड गर्म ना हो।
अंतिम में मैं यही कहना चाहता हूं कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को एक दो एक ग्रुप में, ताकि हमें भी प्रसन्नता हो और हम आपके लिए अधिक से अधिक वीडियो बनाकर लेके आएँ। ठीक है दोस्तों, और इसी के साथ अगर कोई समस्या हो, किसी टॉपिक पर आपको कुछ वीडियो बनवाना है तो हम वह वीडियो बना देंगे। उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि हमें इस बारे में वीडियो चाहिए तो हम ज़रूर बनाएंगे। ठीक है, इसी के साथ दोस्तों हम लेते हैं यहीं पर विदा। खुश रहिए, घर बैठे पढ़ते रहिए हमारे साथ। Balaji iti electrician channel को अंतिम में अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, कल मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ नेक्स्ट वीडियो में।